नमस्कार, Tibettv के बेहद खास कार्यक्रम विशेष बातचीत में आप सभी का स्वागत है। आज हमारे बीच core group for Tibetan cause के क्षेत्रीय संयोजक और भारत तिब्बत मैत्री संघ के वरिष्ठ सदस्य श्री संदेश मेश्राम जी के साथ उनके द्वारा तिब्बत मुद्दे पर आयोजित साइकिल यात्रा पर चर्चा करेंगे। संदेश मेश्राम तिब्बती आंदोलन से लंबे समय से जुड़ा है और उन्होंने तिब्बती तिब्बत मुद्दे को भारत के जनमानस में जागरूकता बढ़ाने के लिए अनेक कार्यक्रम आयोजित की है और अनेक कार्यक्रमों में भाग भी लिया है। संदेश जी, आपका Tibettv में बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद, स्वागत आपका जी।
आ, सबसे पहले आप हमारे दर्शकों को आपका तिब्बती आंदोलन से कब और कैसे जुड़ना हुआ उसके बारे में थोड़ा जानकारी दीजिए।
तिब्बती आंदोलन से वैसा मैं 1982-83 से जुड़ा हूँ, क्योंकि 82 में परम पावन जी नागपुर आए थे। उस वक्त मेरा पहले बार उनका संवाद भी सुनने मिला है, दार्शनिक भी दर्शन भी हुआ है। और उसी वक्त मैं हम लोग एनसीसी में उनको सोशल सर्विस किए थे, जिसके ऊपर उन्हीं के सोशल सर्विस के ऊपर मुझे स्काउट एंड गाइड से उस वक्त के तत्कालीन राष्ट्रपति नीलम संजीवा रेड्डी जी के द्वारा परम पावन जी की सोशल सर्विस के लिए 1982 में राष्ट्रपति अवार्ड भी मिला था। उसी के बाद हम लोग थोड़ा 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 जुड़ते गए। जब इंडिया डेस्क था उनसे उतनी जानकारी हासिल करते करते फिर हम लोग तिब्बती मूवमेंट से जुड़ते गए।
ठीक है, तो आपने हाल ही में एक साइकिल यात्रा किया है जो कि आपने 2014 से शुरू किया है, तो इस संदर्भ में आप हमारे दर्शकों को इस साइकिल यात्रा का मुख्य उद्देश्य क्या है इसके बारे में थोड़ा जागरूक करिए।
जी हाँ, जी हाँ। इस साइकिल यात्रा का मुख्य उद्देश्य है भारत तिब्बत की आज़ादी, भारत की सुरक्षा, क्योंकि तिब्बत हमारा पड़ोसी देश है जिसके हम हमारी जो सीमाएं हैं वो तिब्बत से लगी हुई है, चीन से नहीं। इसलिए तिब्बत मुक्त हो, यही जनजागरण लोगों में, इसके लिए जनजागरण करना, लोगों में इसकी जानकारी देना, इसी यात्रा का ये मुख्य उद्देश्य होता है।
और आपकी इस यात्रा के दौरान लोगों में कितना जागरूकता बढ़ी है, भारतीय लोगों में विशेषकर, और क्या भारतीय लोग तिब्बत के विषय से जागरूक है?
आपने बहुत अच्छा प्रश्न पूछा, इसके ऊपर मैं ये कहना चाहता हूँ कि आज हम।
तिब्बत निर्वासित सरकार हो या तिब्बत मूवमेंट जो है भारत में लगभग साठ सालों के ऊपर हो रहा है, फिर भी हम तिब्बत में, भारत में कम से कम ज़्यादा जन जागृति नहीं कर पाए हैं। अब जब भी मैं कहीं जाता हूँ तो बहुत लोगों को तिब्बत के विषय पे जानकारी नहीं है, इसलिए ये जन जागरण करने पड़ कर रहे हैं।
जी।
इस विषय पे भारत में हार्डली मुझे ऐसा लगता है कि ज्यादा से ज्यादा हम पंद्रह से बीस परसेंट ही लोगों को तिब्बत के विषय पे बता चुके हैं, क्योंकि तिब्बत का विषय अगर बताते जब है तो लोग पूछते हैं तिब्बत का है, हमारी सीमा तो चीन से लगी है, तिब्बत से नहीं है, फिर उन्हें ऐसा बताते हुए चलना पड़ता है। इसलिए इस यात्रा के दौरान ये सब पता लगा है कि हमारी जान भारत में, भारत की जनता ज्यादा से ज्यादा ऐसा लग रहा है मुझे कि 20 प्रतिशत ही लोगों को तिब्बत के विषय पे जानकारी है।
फिर संदेश जी, आपने अभी तक 2014 से अब तक चार साइकिल यात्रा की है और ये साइकिल यात्रा जो है कहाँ से कहाँ किया है और इसमें कितने राज्यों का कवर किया है और इसमें कितना किलोमीटर आपने आ, उस आ, उन राज्यों में यात्रा की है, इसके बारे में थोड़ा सा हमारे दर्शकों को जानकारी दीजिए।
यह यात्रा मैंने 2014 में शुरू की थी। पहली यात्रा मेरी पांच राज्यों से हुई थी, जो महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश में हुआ था। यह यात्रा लगभग 4000 किलोमीटर का था और इस यात्रा में लगभग दो महीना का समय लगा था। मेरी दूसरी यात्रा नागपुर से बौद्ध गया के लिए हुई थी, जिसमें महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार इसको कवर किया था और ये यात्रा करीब करीब 1200 किलोमीटर की हुई थी। तीसरी यात्रा बौद्ध गया से नथुला पास तक किया था और ये यात्रा बिहार, पश्चिम बंगाल और सिक्किम इन राज्यों से होते हुए गई थी, जो ये भी करीब करीब 1200 किलोमीटर के आसपास हुई थी और ये भी करीब करीब 22 दिन इस यात्रा में लगे थे। मेरी तीसरी यात्रा, चौथी यात्रा Dharamsala से 2019 में शुरू किया था, जो Dharamsala हरियाणा, पंजाब, चंडीगढ़, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटका में इस यात्रा को समापन किया था। बाद में इसी यात्रा का जो आ, कुछ भाग जो रह गया था दक्षिण भारत का, वो अभी हाल ही में पूरा किया हो दो हजार इक्कीस बीस में, जिसमें कर्नाटका, केरला, पौंडीचेरी और तमिलनाडु यह यात्रा करीब करीब है। यह यात्रा 2400 किलोमीटर की है और जो मेरी चौथी यात्रा जो थी Dharamsala से, वो लगभग 7300 किलोमीटर की थी। इस प्रकार मेरा साइकिल यात्रा का ये पूरा ही है विवरण।
इसका मतलब ये हुआ कि आपने भारत के उत्तर, दक्षिण, पश्चिम, पूर्व सभी जगहों का तिब्बत के मुद्दे को उठाने के लिए, लोगों में जागरूकता बढ़ाने के लिए आपने ये सभी यात्रा की है। और हमने ये भी बीच में ये सुना था कि अब आपका जो चौथा यात्रा जो है, चौथा यात्रा जो है, अभी जैसे कि आपने कहा था, ये बीच में आपको थोड़ा सा आपके यहाँ थो, आपको थोड़ा घटना घटी है बीच में, तो उसके बारे में थोड़ा हमें बता दीजिए हमारे सभी दर्शकों को।
उसका ऐसा था कि जब चौथी यात्रा कर रहा था, गोवा क्रॉस करने के बाद जब मैं कर्नाटका में प्रवेश किया था और कर्नाटका के उडुपी शहर में मुझे ब्लड वोमिटिंग हुई थी दो बार, तब हम मैंने ये डिसीजन लिया था कि अब इस यात्रा को स्थगित करके या तो कहीं हॉस्पिटलाइज होना पड़ेगा। तो उस वक्त मैं वहां से बेलाकुप्पी गया, बेलाकुप्पी Tibetan सेटलमेंट में, जो करीब करीब उडुपी से 500 किलोमीटर का दायरे में थी। वहां जाने के बाद हमारे इटको ऑफिस से पहले से इंफॉर्मेशन दी गई थी वहां पर, एक ऐसे केंद्र की तरफ से तो वहां पहले से ही डॉक्टर्स, नर्स, टीएसओ वगैरह एनजीओ पूरे रात को मेरा इंतजार करते रहे।
भारत तिब्बत समन्वय केंद्र जी।
जब मैं वहां पहुंचा तो उन्होंने मुझे चेकअप किया तो पता चला कि मुझे मेरा जो हीमोग्लोबिन है वो छह परसेंट पे आ गया था, जो डेंजरस था उस वक्त।
जी।
तो वहाँ के लो, लोगों ने मुझे अपोलो हॉस्पिटल मैसूर में एडमिट किए उस वक्त आईसीयू में, जहां मुझे ब्लड की अत्यंत आवश्यकता थी।
जी।
तो मुझे ब्लड की जब अत्यंत आवश्यकता थी तो उस वक्त मैसूर Tibetan स्टूडेंट एसोसिएशन करके हमारे एक तिब्बती बच्चों का एसोसिएशन है,
जी।
उन्हीं बच्चों ने ब्लड डोनेशन करके उस वक्त मुझे ब्लड देकर एक आपके सामने एक स्वस्थ
जी।
बैठा हूँ। ये उस वक्त मेरा हादसा हुआ था।
आपकी इन्हीं जी, आप ही के इन्हीं साहस, इन्हीं समर्पण से हमारे आंदोलन अभी भी जारी है और हम यही दुआ करेंगे ऐसा घटना ना घटे आगे से भी, और हम यही प्रार्थना करेंगे आप निरंतर जो है हमारे इस आंदोलन में जुड़े रहे। और आगे हम आपसे ये पूछना चाहेंगे, जैसे कि आपका भी साइकिल यात्रा है, आपने इन सभी लोगों का, इन सभी मतलब कि जगहों का यात्रा किया है भारत के, अब लगभग आपने सभी राज्यों का तिब्बत के प्रश्न को लेकर यात्रा की है, तो इन सभी राज्यों का यात्रा के दौरान आपको जो समन्वय करना, समर्थन करना, ये किन संस्था या आ, क्या बोलते हैं समुदाय का आपका समर्थन रहा है?
जी जी।
इस समर्थन इस यात्रा में मुझे तिब्बती भाइयों बहनों का भी बहुत बड़ा समर्थन रहा है और भारतीयों का भी रहा है, जिसमें हमारे Tibetan एनजीओ हो, हमारे स्वेटर सेलर्स हो, इन्हीं के इन्हीं के इससे बहुत ज़्यादा समर्थन रहा है, क्योंकि इन्हीं के वजह से जहाँ जहाँ इनके शॉप्स होते हैं, दुकानें जहाँ लगती है मार्केट, तो वहाँ जाने के बाद इन लोग लोकल मीडिया हो, वहाँ के लोकल राजनेता लोग हो, उनसे मिलाते हैं और उनसे फिर इस विषय पे हम लोग चर्चा करते हैं।
हमने ये भी देखा था कि ज़्यादातर आपका जो समन्वय जो है, आप किन जगह जगह पर पहुंच रहा है, ये सब हमारे जो नई दिल्ली स्थित भारत तिब्बत समन्वय केंद्र है उन्हीं के कर्मचारियों के द्वारा हो रहा है, और उनका समर्थन कैसा रहा आपकी इस पूरे यात्रा में?
ये मुझे भारत तिब्बत समन्वय केंद्र का सबसे ज़्यादा योगदान रहा है, क्योंकि इसकी पूरी जानकारी उन्हीं लोग सभी जगह डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। कैसा कैसा प्रोग्राम मेरा जब बनता है तो मैं उन्हीं को प्रोग्राम देता हूँ, जहाँ से उन लोग उस रास्ते में जो जो हमारे तिब्बत समर्थक समूह हो या और जो हमारे साथी हो, उन्हें उन्हीं लोग जा मेल या व्हाट्सएप के द्वारा उन्हें जानकारी देते हैं कि ये साइकिल यात्रा इस इस दिन आपके एरिया से आ रही है करके।
जी। हम्म हम्म हम्म।
तो इसलिए मुझे भारत तिब्बत समन्वय केंद्र का इसमें सबसे ज्यादा योगदान रहता है।
तो आ, आपने जो साइकिल यात्रा की है, तो जैसे कि आपने पहले भी कहा था, भारत के अंदर केवल 20% ही जनता को तिब्बत के बारे में जागरूक है। अब आपको क्या लगता है, जैसे कि आपने तो तिब्बत के प्रश्न को लेकर एक नारा लेते हुए गए हैं, यहाँ तक कि आपने तिब्बत एक तरफ तिब्बती झंडा और दूसरी तरफ भारतीय झंडा लेकर के आपने यात्रा की है, तो आगे हमें भारतीय लोगों में अगर 100% ना हो, 50% जो है भारतीय लोगों में जागरूक करने के लिए हमें आगे क्या करने की आवश्यकता है अभी?
जी हाँ। इसमें हम लोगों को सबसे ज्यादा जन जागरण करने की बहुत ज्यादा आवश्यकता है, चाहे छोटी छोटी सभाएं हो, कॉर्नर मीटिंग्स हो, या साइकिल यात्राएं हो, पद यात्राएं हो, छोटी छोटी, ज्यादा बड़ी ना करें हम लोग अपने अपने क्षेत्र में, तो इससे ज्यादा फायदा है।
जी। जी। जी।
साथ ही साथ हमारे जो तिब्बती युवा समुदाय है अभी का, इनके लिए भी एक मैं कहना चाहूंगा कि सोशल मीडिया से हटकर हम लोग सोशल मीडिया में ज्यादा जाने से क्या होता है कि जो हमारे जो पहचान वाले हैं हम उन्हीं में खेलते रहते हैं।
हम्म हम्म। हाँ जी हाँ जी।
तो इसलिए मैं भी उससे चाहता हूं कि वो भी सोशल मीडिया से थोड़ा सा हटकर थोड़ा उन लोग भी बाहर निकल के इस यात्रा जन जागरण करें
कि ज़मीनी स्तर पर आके कुछ काम करे।
हाँ जी जी हाँ, जमीनी स्तर पर आके वो काम करें, जिससे कि हम लोग जन जागरण ज्यादा से ज्यादा कर पाएंगे, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंच पाएंगे इस चीज को लेकर।
जी जी। जी। तो आप जैसे कि अब भारतीय लोगों में तिब्बत के बारे में जो जानकारी, तो वैसे भी अब बहुत सारे हमारे जो पूर्व नेता हैं उन्होंने तिब्बत के प्रश्न को लेकर के अभी तक तिब्बत का सवाल मुद्दा जो है भारत में अभी भी रहा है। अब नए पीढ़ी जो है आ रहा है, उनको आप क्या कहना चाहोगे विशेषकर?
जी हाँ।
अब उनको हमें जागरूक करना है ना। अब जैसे कि जब तक उन्हें हम जागरूक नहीं करेंगे तो एक समय ऐसा आएगा कि लोग जो है तिब्बत के प्रश्न जो है वो भूल जाएंगे, क्योंकि अभी आज के समय तिब्बत का मुद्दा एक ऐसा मुद्दा है जो कि भारत की सुरक्षा, आर्थिक और धर्म, उन सभी समस्या से जुड़ा हुआ है।
जी हाँ।
तो इस पर आप युवा पीढ़ी को क्या संदेश देना चाहेंगे?
इसमें मैं युवा पीढ़ी को, खास करके भारतीय युवा पीढ़ी के लिए ये कहना चाहूंगा कि हम लोगों ने उन्नीस सौ बासठ का युद्ध जो हुआ है उसको ध्यान में रखते हुए तिब्बत के इशू मुद्दे को ज्यादा से ज्यादा युवाओं ने उस मुद्दे को जानना चाहिए। हाल ही में जैसा डोकलाम हुआ है, गलवान हुआ है, अभी जैसा कोविड नाइन्टीन का जो है, इसके ऊपर से भी हमारे जो युवा साथी है या हमारे जो भारतीय युवा है, इन्होंने इस विषय को जानते हुए, जान, जानकारी हासिल करते हुए तिब्बत को ज्यादा से ज्यादा समर्थन करना चाहिए।
जी, क्योंकि अभी हाल ही में डोकलाम में भी ये हुआ और गलवान घाटी में हुआ, उसी प्रकार हिमालय क्षेत्र पर चीन तो घुसपैठ करते रहते हैं।
जी हाँ।
अब आप जैसे कि भारत तिब्बत मैत्री संघ के एक वरिष्ठ सदस्य भी है, अब भारत तिब्बत मैत्री संघ का ये कहना है कि तिब्बत की आज़ादी भारत की सुरक्षा या हिमालय की सुरक्षा, तो ऐसे में भारत चीन संबंध में तिब्बत का क्या, तिब्बत कितना महत्व रखता है, इस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
जी हाँ। अगर भारत को चीन के साथ संबंध रखना है और इसको एक हम एक हिसाब से देखें तो सबसे पहले तो हम लोगों ने तिब्बत की आज़ादी को लेकर ही चीन के साथ इस संबंध को रखना है। तो मेरा ये एक सोच है कि जब तक हम तिब्बत की आज़ादी का मुद्दा चीन के सामने ना रखें, तिब्बत मुक्ति का आ, आ, मुद्दा चीन के सामने ना रखे, तब तक तो चीन के साथ मैत्री सम, मैत्री जो है कोई काम की नहीं, मैत्रीपूर्ण जो हमारा जो व्यवहार चल रहा है ये कोई मायने नहीं रखेगा।
और आपका अभी के समय आप कोर ग्रुप का भी जिम्मेदारी ले रहा है, core group for Tibetan cause के आप क्षेत्रीय संयोजक भी है, तो इस संदर्भ में जो आपका क्षेत्र जो है वो पश्चिमी क्षेत्र का है, तो वहाँ जो है हमारे तिब्बत समर्थक और जो हमारे जितने भी भारतीय लोग, वो कितनी सक्रियता है वहाँ?
जी हाँ। जी हाँ। जैसा मैं core group for Tibetan cause India का वेस्टर्न रीजन का क्षेत्रीय संयोजक हूँ, तो मेरे क्षेत्र में महाराष्ट्र और गोवा आता है। तो हमारे महाराष्ट्र में तो अभी बहुत मतलब मैं तो ये नहीं कहना चाहूँगा कि महाराष्ट्र पूरा सक्रिय हो चुका है, लेकिन कम से कम हम भी महाराष्ट्र में 25% इस विषय को लेकर सक्रिय हो चुके हैं।
ठीक है।
महाराष्ट्र हो, भंडार, महाराष्ट्र में नागपुर हो, भंडारा हो, वर्धा हो, अमरावती हो, यवतमाल हो, पुणे हो, मुंबई हो, तो उसी प्रकार गोवा में भी पणजी और वास्को में भारतीय तिब्बत समर्थक समूह वहाँ भी है जो अभी इस विषय पे काम कर रहे हैं।
जी। हम्म। जी। तो आने वाले समय में आपका कोई कार्यक्रम, कार्य योजना तिब्बत के संबंध में कोई आपने सोच रखा है? आगे क्या रणनीति अभी तैयार करना चाहिए? क्योंकि जनजागरण जो है वो तो चलते रहते हैं, वो तो चलेगा, आप करते रहेंगे।
जी हाँ।
आप जो है राजनीतिक स्तर पर जो समर्थन जोड़ना है वो बहुत महत्व रखता है। तो इस पर आपकी क्या आ, मतलब कि आ, आने वाले समय में क्या योजना है?
जी हाँ। इस पे तो आप फिर हम लोग ये सोच रहे हैं जैसे महाराष्ट्र में, क्योंकि अभी हाल ही में हमने ये एक ये चर्चा किए थे कि हम महाराष्ट्र में जितने सांसद हैं हम लोगों के, सभी सांसदों को हम मिलकर एक निवेदन देंगे कि भाई आने वाले सेशन में हो या इस मुद्दे को जितने से ज्यादा से ज्यादा आप हाउस में उठाएंगे, पार्लियामेंट में उठाएंगे, तो उतना ये है।
जी।
साथ ही साथ परम पावन जी को भी जो भारत रत्न का जो ये पद अवार्ड देने के लिए हम लोग सभी सांसदों से निवेदन करेंगे, खास करके मैं हम लोग महाराष्ट्र और गोवा से, कि भाई आप संसद में इस विषय को उठाए कि परम पावन जी को भी भारत रत्न दिया जाए। यह हमारे आगे का ये है कार्यक्रम।
ठीक है। और आखिर में हम ये आपसे पूछना चाहेंगे कि आपके जो अभी यात्रा है उसी संबंध में आगे हमें क्या करना चाहिए और आगे हमें क्या करने की आवश्यकता है, इस पर हमारे दर्शकों को क्या संदेश देना चाहेंगे?
इस पे तो मैंने कहा अभी, जैसा आपको इससे पहले कहा था कि हमारे जो तिब्बती युवा समुदाय है, भारतीय युवा समुदाय है, इन्होंने ज्यादा से ज्यादा जग जागरण करना चाहिए। कॉर्नर मीटिंग्स हो, पद यात्राएं हो, साइकिल यात्राएं हो, बाइक रैलीज हो, लेकिन ज्यादा बड़ी बड़ी नहीं, जितनी छोटी हो सके उतना। और खास करके मैं हमारे एक देखने में आया कि जैसा अगर दक्षिण भारत ले तो दक्षिण भारत में हम लोग, हमारे पास साहित्य नहीं है उसके बारे में, लिटरेचर जो होता है वहाँ दक्षिण भारत में वहाँ की लोकल लैंग्वेज ज्यादा ये मायना रखती है।
ठीक है। हम्म।
तो हम, हमारा ये सोच है इस बार तो कि वहाँ का जितना लोकल लैंग्वेजेस है उसी में हम लोग साहित्य निकाल के वहाँ ज्यादा से ज्यादा डिस्ट्रीब्यूट कर सके।
जी। क्योंकि आप जब यात्रा कर रहे थे उस समय भी ऐसा आपके साथ एक मतलब भावना भावना एक महसूस किया होगा आपने कि हाँ, क्योंकि जी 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 क्योंकि
हुआ है घटना, महसूस किया हुआ है ये, जैसे तमिलनाडु हो, केरला हो, इसमें ये महसूस हुआ है कि वहाँ का लिटरेचर नहीं है हम लोगों के पास।
जी, कि स्थानीय स्तर की भाषा की है ना।
हाँ, स्थानीय साहित्य की।
ओके, ये हम आगे ज़रूर ध्यान में रखेंगे।
हाँ जी।
और आपका समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
और हम हमारे दर्शकों से ये कहना चाहेंगे कि संदेश मेश्राम को हम तिब्बती लोग प्यार से समतेन यिशी से भी जाने जाते हैं और उनकी ओर से तिब्बत के प्रति जो समर्थन है और कार्य जो है वो 1982 से उन्होंने शुरू किया है। हम यही उम्मीद करेंगे कि आने वाले समय में संदेश की तरह एक कोई नया युवा पीढ़ी जो है तिब्बत के इस आंदोलन में जुड़े। बहुत बहुत धन्यवाद संदेश जी, आप स्वस्थ रहे, यही हमारे दुआ है।
धन्यवाद जी, शुक्रिया,
धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद जी।
शुक्रिया, धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।